नमस्कार दोस्तों, आप सबका आप सभी के चैनल SK plumbing works में स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने अपना ही चैनल SK plumbing works को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोग के बीच में एक प्लम्बिंग का नया वीडियो लेके आया हूं। तो आज मैं आपको किचन का फिटिंग करके दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जो है सिंक का सेंटर का मेजरमेंट ले लेते हैं, उसके बाद जहां हमारा पॉइंट आने वाला है वहां हम मार्किंग करके ले लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम जो है दो पॉइंट दे रहे हैं, एक बोरिंग के पानी का, एक पीने के पानी का। उस हिसाब से हम मेजरमेंट करके ले ले रहे हैं। नीचे का जो पॉइंट है बोरिंग वाटर और ड्रिंकिंग वाटर का, दोनों ही प्लेटफॉर्म से सात इंच सेंटर रखना है। और जो एक्वागार्ड का पॉइंट है जिसका कनेक्शन ड्रिंकिंग वाटर से जाता है, उसका पॉइंट प्लेटफॉर्म से 20 से 24 इंच तक सेंटर रख सकते हैं। मार्किंग के बाद सिंक का कवर रख देंगे, क्योंकि अब हम उस पर मशीन चलाने वाले हैं जहां पर हमने मार्किंग की हुई थी। तो दोस्तों, यहाँ पर जो है हम मशीन चला के ले लेते हैं अच्छी तरह से। तो यहाँ पर मशीन चला के हो गया है। अब हम झरी निकालते हैं। यहाँ पर हमारा झरी मार के हो चुका है। अब हम ड्रिल मशीन से होल करके ले लेते हैं। झरी और होल हमारा जो है कंप्लीट हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, किचन का फिटिंग करके ले लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम जो है मेजरमेंट के हिसाब से टुकड़ा काट के ले लेते हैं। उसके बाद जो है हम पाइप और फिटिंग को जॉइंट करके लेते हैं और प्लग भी मार के लेंगे। दोस्तों, यह बोरिंग का पानी का फिटिंग है। अब दोस्तों जो ड्रिंकिंग वाटर का है उसको भी हम मेजरमेंट के हिसाब से पाइप कटिंग करके और जॉइंट करके लेंगे। दोस्तों ध्यान रखना, जो नीचे का पॉइंट है आपको प्लेटफॉर्म से सात इंच सेंटर रखना है और ऊपर का जो एक्वागार्ड का पॉइंट होता है वह प्लेटफॉर्म से 20 से 24 इंच रखना है। और अच्छे से फिटिंग को ज्वाइन करने के बाद आपको प्लग मार के ज़रूर ले लेना है।
सभी पॉइंट्स में। उसके बाद दोस्तों हम जो इस फिटिंग को भी दीवार के अंदर डाल के फिट करके ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो है सब पॉइंट हमने फिट करके ले लिया है। अब इसको लेबलिंग करके माल मार के ले लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो आपको नीचे दिख रहा है लेफ़्ट साइड में ये बोरिंग का पानी है और यह राइट साइड में पीने का पानी है। इसमें नीचे ड्रिंकिंग वाटर का नल है और ऊपर एक्वागार्ड का पॉइंट है। तो चलिए दोस्तों अब हम लेवलिंग और माल पैकिंग करते हैं। तो सबसे पहले बोरिंग का पानी का जो है उसको हम सेट करके लेते हैं। तो जो होल है उसमें माल पैकिंग करके और एफटी को उसके अंदर फिक्स करके लेते हैं। अच्छे से दोस्तों माल को पैक करना है ताकि आपका पॉइंट लूज़ ना हो और बाहर से भी आपको अच्छे से पैक करना है। तो दोस्तों बोरिंग का हो चुका है। अब इसको जो है लेबल के हिसाब से जो पीने का पानी है उसको भी हम थोड़ा माल नीचे रख के और लेबल में सेट करके लेते हैं। पॉइंट ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो है लेबल में मैच हो चुका है। अब हम जो है अच्छे से माल की पैकिंग करके ले लेंगे। दोस्तों माल मारते वक्त आपको ध्यान देना है कि आपका जो सीमेंट माल है वह प्लास्टर से बाहर ना आए, थोड़ा अंदर रहेगा चलेगा लेकिन बाहर नहीं होना चाहिए, क्योंकि माल बाहर रहता है तो टाइल लगाने में दिक्कत आती है और पॉइंट अंदर चले जाता है। माल अच्छे से मारने के बाद आपको थापी से प्लास्टर लेवल आपका माल कटिंग करके ले लेना है। माल कटिंग करने के बाद आपका जो है फिनिशिंग इस तरह से दिखेगा और फिर आपने जो माल मारा है उसमें आपको रफ निकालना है इस तरह से, ताकि टाइल बड़े आसानी से इस पर बैठ जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारा जो kitchen fitting का काम है वह पूरा हो चुका है और फाइनल लुक इस तरह से दिख रहा है। इस तरह से आप फिटिंग करेंगे तो बहुत ही अच्छी फिटिंग होगी और आपको किसी भी चीज़ की दिक्कत नहीं आएगी और साथ ही साथ बाहर से भी आपको अच्छे से फिनिशिंग करके ले लेना है। तो आज मुझे इसी के बारे में आप लोग को बताना था। उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसे बहुत सारे प्लम्बिंग के मैं नए नए वीडियोस लाता रहूँगा। इसी तरह फिर से आपसे नए वीडियो मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।